नमस्कार आप सभी को सात्वे अंतराष्टिय योग दिवस की बहुत बहुत शुब काम नाई आज जब पूरा विश्व कोरोना महामारी का मुकाबला कर रहा है तो योग उमीद के किरन भी बना हुआ है दो बर्षे दुनिया भर के देशों में और भारत में बले ही बड़ा सारवजनी कारकम आयोजित नहीं हुआ हो लेकिन योग दिवस के प्रती उत्सा जरा भी कम नहीं हुआ है कोरोना के बावजूद इस बार की योग दिवस की थिम योगा फर वेलनेस ने करोरों लोगों में योग के प्रती उत्सा को और भी बढ़ाया है मैं आज योग दिवस पर ये कामना करता हूँ कि हर देश, हर समाच और हर व्यत्ति स्वस्त हो सब एक साथ मिलकर एक दूसरे की ताकत बने साथियों हमारे रूशियों मुनियों ने योग के लिए समत्वम योग उच्चते ये परिभाशा दे थी उन्होंने सुख दुख में समान रहने संयम को एक तरह से योग का परामिटर बनाया था आज इस वैश्विक त्रास्थी में योग ने इसे साबित करके दिखाया है कोरोना के इन डेड़ वर्षों में भारत समेथ कितने ही देशों ने बड़े संकट का सामना किया है साथियों दुनिया के अधिकाव देशों के लिए योग दिवस को उनका सदियों पुराना सांसकृतिक परवन नहीं है इस मुश्किल समय में इतनी परिशानी में लोग इसे आसाने से भूल सकते थे इसके उपेक्षा कर सकते थे लेकिन इसके विपरित लोगों में योग का उत्सा और बड़ा है योग से प्रेम बड़ा है पिछले डेड़ सालों में दुनिया के कोने कोने में लाखों नए योग साधक बने है योग क्या जो पहला परियाए सैयम और अनुशाशन को कहा गया है सब उसे अपने जीवन में उतारने का प्रयास भी कर रहे है साथियों जब करोना के अद्रिश्य वाइरस से और इस अद्रिश्य वाइरस ने दुनिया में जब दस्तक दी थी तब कोई भी देश साधनों से, सामर्थ से और मानसिक अवस्ता से इसके लिए तैयार नहीं था हम सभी ने देखा है कि ऐसे कठीन समय में योग आत्म बल का एक बड़ा माध्यम बना योग ने लोगों में ये भरोसा बढ़ाया कि हम इस बिमारी से लड़ सकते हैं मैं जब फ्रंट लाइन वारियर से डॉक्टर से बात करता हूँ तो मुझे बताते हैं कि कोरोना के खिलाब लड़ाई में उन्होंने योग को भी अपना सुरक्षा कवच बनाया डॉक्टरों ने योग से खुद को भी मजबूत किया और अपने मरीजों को जल्दी स्वस्थ करने में इसका उत्योग भी किया और आज अस्पतालों से ऐसी कितनी इस तस्वीरे आती है जहां डॉक्टर्स, नर्सेज, मरीजों को योग सिखा रहे है तो कहीं मरीज अपना अनुभव साजा कर रहे है प्राणायम, अनुलोम, बिलोम, जैसे ब्रिटिंग एक्सरसाइज यह हमारे रेस्पिरेट्रिस सिस्टिम को कितनी ताकत मिलती है यह भी दुनिया के विशसग्य खुद बता रहे है साथियों, महान तमिल संत श्री थिरुबल्व बर्द जी ने कहा नोई नाड़ी, नोई मुद्दल नाड़ी हदू तनिकुम बाय नाड़ी, बाय पच्चय यलव अर्थात, अगर कोई बिमारी है तो उसे डायोगनाईज करो उसकी जड़ तक जाओ बिमारी की वज़े क्या है, यह पता करो फिर उसका इलाज सुदिश्चित करो योग यही रास्ता दिखाता है आज मेडिकल साइंस भी उपचार के साथ साथ हीलिंग पर भी उतना ही बल देता है और योग हीलिंग प्रोसेस में उपकारक है मुझे संतोस है कि आज योग के इस पहलू पर दुनिया भर्व है के विशेसग्या अनेक प्रकार के साइंटिफिक रिसर्च भी कर रहे है उस पर काम कर रहे है साथियों कोरोना काल में योग से हमारे शरील को होने वाले फायदों पर हमारी इम्मुनिटी पर पढ़ने वाले सकारात्मक प्रभावों पर कई स्टडीज हो रही है आज कल हम देखते हैं कई स्कुरों में ओनलाइन क्लासिस की सुरुवात में दस पंदरा मिनिट बच्चों को योग प्रानायम कराया जा रहा है ये कुरोना से मुकाबले के लिए भी बच्चों की सारीक रूप में तैयारी कर रहा है साथियों भारत के रूश्यों ने हमें सिखाया है व्यायामात लबते स्वास्तम दिर्ग आयुशं बलं सुखं आरोग्यम परमं भाग्यम स्वास्तम सरवार्ट साधनम अर्थात योग व्यायाम से हमें अच्छा स्वास्त मिलता है सामर्थ मिलता है और लंबा सुखी जीवन मिलता है हमारे लिए स्वास्त ही सबसे बड़ा भाग्य है और अच्छा स्वास्त ही सभी सफलताओं का माध्यम है भारत के रूशियों ने भारत ने जब भी स्वास्त की बात की है तो इसका मतलब केवल केवल सारीरिक स्वास्त नहीं रहा है इसलिए योग में फीजिकल हेल्थ के साथ साथ मेंटल हेल्थ पर इतना जोड दिया गया है जब हम प्रायम करते हैं, ध्यान करते हैं दूसरी योगिक क्रियाए करते हैं तो हम अपनी अंतर चेतना को अनुभव करते हैं योग से हमें ये अनुभव होता है कि हमारी विचार शक्ती, हमारा आंतरिक सामर्थ इतना ज्यादा है कि दुनिया की कोई परेशानी कोई भी negativity हमें तोड नहीं सकती योग हमें stress से strength की और और negativity से creativity का रास्ता दिखाता है योग हमें अवसाद से अमंग और प्रमाद से प्रसाद तक ले जाता है Friends, yoga tells us that so many problems might be out there but we have infinite solution within ourselves we are the biggest source of energy in our universe we do not realize this energy because of the many divisions that exist at times the lives of people exist in silos the divisions reflects in the overall personality as well the shift from silos to union is yoga a proven way to experience a realization of oneness is yoga I am reminded of the verse of the great Gurudev Tagore who said and I quote the meaning of ourself is not to be found in its separateness from God and others but in the ceaseless realization of yoga of union unquote the mantra of Vasudhev Kutum Kam which India has followed since ages is now finding global acceptance we all are praying for each other's well-being if there are threats to humanity yoga often gives us a way of holistic health yoga also gives us a happier way of life I am sure yoga will continue playing is preventive as well as positive role in health care of masses साथियों जब भारत ने United Nations में अंतराश्च्टिय योग दिवस का प्रस्ताव रखा था तो उसके पीछे यही भावना थी कि योग विज्ञान पूरे विश्व के लिए सुलब हो आज इस दिशा में भारत ने United Nations WHO के साथ मिलकर एक और महत्वपुन कदम उठाया है अब विश्व को M-Yoga M-Yoga App की शक्ति मिलने जा रही है इस एप में Common Yoga Protocol के आधार पर योग प्रशिक्षन के कई वीडियोज दुनिया की अलग-अलग भाषाओं में उपलब्द होंगे ये आधुनिक टेक्नोलोजी और प्राचिन विज्ञान के फ्यूजन का भी एक बहत्रिन उधारन है मुझे पूरा विश्वास है M-Yoga App योग का विस्तार दुनिया भर में करने और One World One Health के प्रयासों को सफल बनाने में बड़ी भूमी का निभाएगा साथियों गीता में कहां गया है तम बिद्धा दुख संयोग वियोगम योग संगित्तम अर्थात दुखों से वियोग को मुक्ति को ही योग कहते हैं सब को साथ लेकर चलने वाली मानवता कि ये योग यात्रा हमें ऐसे ही अनवरत आगे बढ़ा दी है चाहे कोई भी स्थान हो कोई भी परिस्तिती हो कोई भी आयू हो हर एक के लिए योग के पास कोई न कोई समाधान जरूर है आज विश्व में योग के प्रती जिग्यासा रखने वालों के संध्या बहुत बढ़ रही है देश विदेश में योग प्रतिष्ठानों की संध्या में भी बुद्धी हो रही है ऐसे में योग का जो मुल्भुत तत्व ज्ञान है मुल्भुत सिध्धांत है उसको कायम रखते हुए योग जन जन तक पहुँचे अभिरत पहुँचे निरंतर पहुँचे ये कार्य आवशक है और ये कार्य योग से जुड़े लोगों को योग के आचारियों को योग के प्रचारकों को साथ मिलकल करना चाहिए हमें खुद भी योग का संकल्प लेना है और अपनों को भी इस संकल्प से जोड़ना है योग से सहयोग तक का ये मंत्र हमें एक नए भविश का मार दिखाएगा मानवता को ससक्त करेगा इनी शुबकामनाओं के साथ आज आंतराष्टिय योग्य दिवस पर पूरी मानवजात को आप सभी को बहुत बहुत शुबकामनाओं बहुत बहुत धन्यवाद झाल